हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल math manch पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको गुणनखंड करना सिखाऊंगा और गुणनखंड का एक्चुअल मतलब क्या होता है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। ओके, देखिए आज के जो हमारे सवाल है वो थोड़ी हटकर हैं। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, जो सिंपल गुणनखंड होते हैं जैसे कि six x square plus two x minus one, इस तरह के सवाल मैंने आपको बताए थे, वो आपने सीख चुके हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि आपको उस तरह के सवाल आते होंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कुछ अगर ऐसे सवाल आ जाते हैं तो उसको कैसे सॉल्व किया जाता है। ओके, और मैं आपको गुणनखंड का मतलब भी बताऊंगा, तो आपको वीडियो पूरा देखना है। देखिए हमारे पास सवाल दे रखा है एक्स स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में a plus one upon a x plus one. तो सबसे पहले हमारा काम क्या होता है, जो बाहर एक्स लगा है इसका अंदर गुणा करो। ठीक है, आइए तो गुणा कर लेते हैं इसका। तो इसको तो हम ऐसे ही लिख लेंगे एक्स स्क्वायर, इसका अंदर गुणा करेंगे तो इसका हम अंदर गुणा करेंगे ए एक्स हो जाएगा और इसका इसमें गुणा करेंगे तो एक्स अपॉन ए हो जाएगा। ओके, जो वन दिया उसको हम ऐसा ही लिख देंगे। अब देखिए एक दो तीन चार पद है हमारे पास। अब चार में आप दो दो के जोड़े बना लीजिएगा। ठीक है, आप चाहो तो इसके इसके साथ बना लीजिए और इसका इसका जोड़ा बना लीजिए। ठीक है ना। <coughs> अब देखिए हम पहले जोड़े में देखेंगे क्या कॉमन है, एक्स कॉमन है, तो एक्स कॉमन कर लेंगे। तो जब हम एक्स कॉमन करते हैं तो देखिए यहाँ पर क्या बचेगा, एक्स बचेगा और यहाँ पर ए बचेगा। देखिए पहले बात मैं आपको बता देता हूँ, कॉमन का मतलब होता है भाग देना। यदि हम इसमें एक्स बाहर ले लेंगे और इसमें एक्स का भाग देंगे तो ए सॉरी एक्स बचेगा और इसमें जब एक्स का भाग देंगे तो ए बचेगा। ठीक है, ओके प्लस। अब देखिए यहाँ पर इसमें हम क्या कॉमन कर रहे हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर कितना है, x upon a plus one है। तो हमें सिर्फ देखो इस ब्रैकेट को देखना है सबसे पहले आपको, यहाँ पर x plus ए आ रहा है तो यानी कि हमें इस ब्रैकेट के अंदर x plus ए लाना है। तो x plus ए कब आएगा, जब यहाँ से हम वन अपॉन ए कॉमन करेंगे, क्योंकि हमको x चाहिए यहाँ पर, तो हमने वन अपॉन ए कॉमन कर लिया। तो देखिए इसमें अगर हम वन अपॉन जो यहाँ पर x upon ए लिखा है, इसमें हम अगर वन अपॉन ए से डिवाइड करेंगे तो x बचेगा। देखिए मैं आपको साइड से बता देता हूँ, यहाँ पर x upon ए लिखा है, अगर हम इसमें वन अपॉन ए से भाग दें, वन अपॉन ए से भाग दें तो देखिए ए से ए तो कट जाएगा, क्या बचेगा, x बचेगा, तो x आ जाता है। ओके ओके, देखिए अब यहाँ पर प्लस वन है, हमने क्या कॉमन किया, वन अपॉन ए कॉमन किया है, तो वन अपॉन ए का हम इसमें भाग करेंगे, तो वन अपॉन ए का हम इसमें भाग करेंगे तो जी हमारा ए कहाँ ऊपर पहुँच जाता है, तो यहाँ पर ए आ जाएगा। ओके, अब देखिए एक एक्स प्लस ए यहाँ पर है, एक्स प्लस ए यहाँ पर है, तो हम दोनों से एक्स प्लस ए कॉमन कर लेंगे। ठीक है ना, तो जैसे ही हम एक्स प्लस ए कॉमन करेंगे तो देखिए यहाँ से क्या बचेगा, एक्स बच जाएगा और यहाँ से वन अपॉन ए बच जाएगा। ठीक है, तो यही हमारे क्वेश्चन नंबर पहले का आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड देखेंगे और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा गुणनखंड का मतलब क्या होता है। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारे पास दिया है x square minus a upon b plus b upon a x plus one. तो इसको पहले नोट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस x का अंदर गुणा करेंगे। तो चलिए गुणा कर लीजिए, एक्स स्क्वायर माइनस का a upon b एक्स, इसका भी अंदर गुणा करेंगे तो माइनस का बी अपॉन ए और एक्स प्लस वन। देखिए यहाँ पर माइनस लगा था और यहाँ पर एक्स था, यानी कि माइनस एक्स का इसमें गुणा करना था। तो जब हमने माइनस एक्स का इसमें गुणा किया तो देखिए इसमें गुणा किया तो माइनस का ए अपॉन बी एक्स आ गया, माइनस प्लस माइनस होता है, बी अपॉन ए एक्स हो गया, ठीक है, प्लस दिया था प्लस लगा दिया। ओके, अब हम क्या करेंगे, दो दो के जोड़े बना लेंगे। इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, देखिए इसमें क्या कॉमन है, इसमें एक्स कॉमन है, एक्स कॉमन कर लेंगे। इसमें एक्स कॉमन करेंगे तो एक्स का जाएगा और माइनस का ए अपॉन बी आ जाएगा। देखिए मैंने पहले सवाल में आपको काफ़ी डिटेल में बता दिया है, आपको समझ में आ, जा, आ जाना चाहिए, ठीक है। माइनस, अब इसमें हम क्या कॉमन करें, सबसे पहले हम देखेंगे इस ब्रैकेट में क्या आ रहा है, एक्स माइनस ए बी आ रहा है, तो कहीं ना कहीं इस ब्रैकेट में भी एक्स माइनस ए बी आएगा, x minus A upon B आएगा, ठीक है। तो देखिए इसमें हमें एक्स लाना है यहाँ पर, तो यहाँ पर हमको माइनस का बी अपॉन ए कॉमन करना होगा, क्योंकि हमको यहाँ पर एक्स लाना है। जब हम इसमें A B upon A common करेंगे तभी जाकर यहाँ पर एक्स आएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमने माइनस का बी अपॉन ए कॉमन कर लिया तो यहाँ पर एक्स बचाएगा। अब यहाँ पर देखिए वन में हम भाग करेंगे माइनस का बी अपॉन ए में, तो ए हमारा ऊपर पहुँच जाएगा और बी हमारा नीचे रहेगा, वो भी माइनस का, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस का ए अपॉन बी। ओके, अब देखिए x minus A upon B, x minus A upon B दोनों में कॉमन है, कॉमन कर लेंगे, ठीक है। X minus A upon B, तो यहाँ पर बचेगा एक्स और यहाँ पर बचेगा बी अपॉन ए। यही हमारे क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर हो जाएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया था, मैं आपको गुणनखंड का मतलब बताऊंगा, ठीक है। तो देख लीजिए गुणन का गुणनखंड का जो मतलब होता है वो क्या होता है। ओके, तो मान लीजिए हमारे पास कोई नंबर है, मान लीजिए ट्वेंटी फोर है। अब हमें हमको हमको इसकी गुणनखंड करना है, तो हम कैसे करते हैं, देखिए हम चौबीस को लिख सकते हैं, या तो हम चौबीस को ऐसा लिख सकते हैं बारह इंटू दो लिख सकते हैं, या तो हम इसी को ऐसा भी लिख सकते हैं छः इंटू दो लिख सकते हैं। लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? जो चौबीस होता है उसको हम बारह इंटू दो लिख सकते हैं या छः इंटू दो लिख सकते हैं। ओके, और या इसी को हम लिख सकते हैं आठ इंटू तीन लिख सकते हैं, या इसी को हम लिख सकते हैं, सॉरी यहाँ पर चार होगा दोस्तों, कितना होगा, चार होगा, क्योंकि छः का मल्टीप्लाई चार में करते हैं तभी हमको चौबीस मिलता है। ओके, या इसको हम लिख सकते हैं चौबीस इंटू वन लिख सकते हैं, ठीक है। तो गुणनखंड का मतलब क्या होता है, देखिए जैसे कि हमने इस सवाल को सॉल्व किया है तो हमारा देखिए दो गुणनखंड कितने आए, x minus A upon B, x minus B upon A आया। यदि आप इसमें, मैंने देखिए शुरुआत के दो पदों का जोड़ा बना लिया था, यदि आप x का इसके साथ जोड़ा बना लेते हो और इसका इसके साथ जोड़ा बना लेते हो तो यहाँ पर आपके जो गुणनखंड होंगे थोड़ा अलग आएंगे, लेकिन आंसर सही होता है, ठीक है। तो मैं आपको समझाना चाहता हूँ, देखिए गुणनखंड का मतलब क्या होता है। I hope कि आपको समझ में आ चुका होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching.